Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो चलिए इस वीडियो में कुछ बायोलॉजी या फिर नर्सिंग एप्टीट्यूड में आपके ये दोनों जगह क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो चलिए इंपॉर्टेंट है, आप अच्छे से देख लीजिएगा। नर्सिंग एप्टीट्यूड में ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये क्या क्वेश्चन, पहले आप क्वेश्चन का मतलब समझेंगे। देखिए क्वेश्चन का, अगर आप BSC NURSING का एंट्रेंस एग्जाम देने जा रहे हैं 2024 में, अभी आपका एग्ज़ाम होगा, एप्लीकेशन फॉर्म अभी आए नहीं है, आ जाएंगे। तो आप एग्ज़ाम देने जाएंगे तो वहाँ पे देखिए क्वेश्चन का लैंग्वेज, आप चाहे फिजिक्स लगाएंगे, चाहे केमिस्ट्री, चाहे बायोलॉजी, क्वेश्चन का आंसर तभी आप लगा पाएंगे जब आप क्वेश्चन का लेवल समझेंगे, क्वेश्चन का कहने का मतलब समझ जाएंगे, तो फिर आप ऑप्शन ढूंढने में आसानी होती है। जैसे देखिए इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है, क्वेश्चन कह रहा है कि the period, the period between exposure to infection and the appearance of first symptom is called. उसको क्या बोलते हैं, तो उसको, उसको बोला जाता है इंक्यूबेशन पीरियड बोला जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अब इंक्यूबेशन पीरियड किसको बोला जाता है, पहले तो क्वेश्चन ही समझ लीजिए। क्वेश्चन कह रहा है कि पीरियड हमको बताना है, पीरियड्स बताना है बिटवीन के बीच में, एक्सपोजर टू इन्फेक्शन, किसी भी पर्सन को मान लीजिए कि जैसे एक एग्जांपल मैं दे दे रहा हूँ, डेंगू, डेंगू क्या है, डेंगू एक वेक्टर बॉर्न डिजीज़ है, डेंगू, डेंगू है, डेंगू किसी पर्सन को मान लीजिए डेंगू होता है, कैसे होता है डेंगू, मान लीजिए किसी पर्सन को डेंगू है, पहले से डेंगू है, अब उसको जाके, ए, मॉस्किटो मच्छर काटता है, उसको, उसको मच्छर ने काटा, अब डेंगू वायरस होते हैं, अब मच्छर के अंदर डेंगू वायरस आ जाता है, फिर यही जो मच्छर है यही जाके दूसरे आदमी को काटेगा, यही मच्छर, तो ये मच्छर क्या करता है, डेंगू वायरस को इंजेक्ट कर देता है अदर ह्यूमंस के ब्लड में। तो ये मान लीजिए जब पर्सन, कोई भी पर्सन इन्फेक्ट, जब से उसको वायरस इन्फेक्ट किया और जब तक उस मनुष्य में सिम्टम अपीयर नहीं हो जाते हैं, जब फर्स्ट सिम्टम अपीयर हो जा, होता है उसी को इंक्यूबेशन पीरियड बोला जाता है। तो यही क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि exposure, exposure to infection to appearance, ये देखिए अपीयरेंस ऑफ फर्स्ट सिम्टम, जब पहला सिम्टम जब अपीयर हो जाएगा तो उसी को बोलते हैं इंक्यूबेशन पीरियड। अब डेंगू वायरस में जानते हैं क्या क्या सिम्टम होते हैं, उसको वोमिटिंग होने लगती है, रेसेस, शरीर पे रेसेस आने लगते हैं, काफ़ी सिम्टम, हेडेक होने लगता है, फीवर आने लगते हैं, तो यही सब चीज़ें होता है। इंक्यूबेशन पीरियड आप समझ गए होंगे कि इंक्यूबेशन पीरियड किसको बोला जाता है। कोई भी ऑर्गेनिज्म है, वायरस, बैक्टीरिया, पैथोजन, कोई भी पैथोजन है जो डिजीज काजिंग ऑर्गेनिज्म होते हैं, उससे कोई पर्सन इन्फेक्शन हो गया, अब उसके शरीर में फर्स्ट साइन अपीयर जब तक होंगे उसी पीरियड को इंक्यूबेशन पीरियड बोला जाता है। और हर एक पैथोजन का एक इंक्यूबेशन पीरियड होता ही है। ऐसा कुछ नहीं है कि आज कोई वायरस, कोई बैक्टीरिया, कोई पैरासाइट आपको इन्फेक्ट किया और आज, आज ही आप बीमार हो गए, तो ऐसा नहीं होता, उसका कुछ इंक्यूबेशन पीरियड होता है। तो ये ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। लेकिन यहीं पे समझ लीजिए विंडो पीरियड किसको बोला जाता है। विंडो पीरियड ये होता है कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म अगर किसी को इन्फेक्ट कर दिया, इन्फेक्शन कर दिया, और मान लीजिए कोई पर्सन है, अगर कोई भी वायरस होता है, तो मान लीजिए इस कोई वायरस कोई बैक्टीरिया हो, आ, इसके कोई पर्सन को वो बीमारी हो गई, फर्स्ट अटैक जब करता है ना, तो ये जो शरीर होती है ना, शरीर के अंदर इम्यूनिटी पावर होता है, रेजिस्टेंस पावर होता है, वो उस वायरस के अगेंस्ट एंटीबॉडी बना लेता है। एंटीबॉडी बनाने तो कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म एंटी जब पर्सन के अंदर अटैक करता है तो शरीर एंटीबॉडी बनाती है। जब पहला एंटीबॉडी, फर्स्ट एंटीबॉडी बनेगा, और जब कोई वायरस अटैक करता है, कोई पैथोजन हो, तो जब एंटीबॉडी बनती है फर्स्ट एंटीबॉडी, तो उसी को बोला जाता है विंडो पीरियड बोला जाता है। जैसे सिम्टम अपीयर हो रहे थे तो उसको इंक्यूबेशन पीरियड बोला जा रहा था, लेकिन एंटीबॉडी अगर बन जा रही है तो उसको विंडो पीरियड बोला जाता है, इसी को विंडो पीरियड बोला जाता है। इम्यूनिटी, इम्यूनिटी तो आपको पता ही है। रेजिस्टेंस पावर बॉडी कि उसके जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म अटैक करता है उसके अगेंस्ट जो इम्यूनिटी, जो रेजिस्टेंस पावर डेवलप करती है बॉडी, वही इम्यूनिटी होती है। नेक्स्ट में एक और है क्वारंटीन। ये तो अभी कोविड जब चल रहा था ना, क्वारंटीन और एक आइसोलेशन, खूब आप देखे होंगे कि आइसोलेशन, भाई क्वारंटीन तो उसको किया जाता था जिसको सिर्फ सस्पेक्ट होता था कि मान लीजिए कोविड में अभी खूब बनाए गए थे, आइसोलेशन वार्ड बनाया गया था, क्वारंटीन वार्ड बनाए गए थे, हॉस्पिटल में भी, फिर गांव में भी, गांव एरिया में भी क्वारंटीन। क्वारंटीन किसको किया जाता है? क्वारंटीन, क्वारंटीन जो किया जाता है, क्वारंटीन पेशेंट जो सस्पेक्ट में होता है, S U S P E C T, मतलब जिसको आशंका होती है, शंका होता है कि इस पर्सन को क्या हो गया है, वो कोविड कोई भी बीमारी हो गई है, तो उसको क्या करते हैं, उसको, उसको क्या करते हैं, उसको क्वारंटीन में रख देते हैं। क्वारंटीन में कितने दिन तक रखा जाता है, जो वही इंक्यूबेशन पीरियड जितना माइक्रो ऑर्गेनिज्म का होता है उसी को लगभग कोविड के लिए कितने चौदह पंद्रह दिन क्वारंटीन में रखा जाता था, तो क्वारंटीन में रख दिया जाता है। और आइसोलेशन में किसको रखा जाता है, आइसोलेशन में उस पर्सन को रखा जाता है जिसको डिजीज हो गई होती है, वो दूसरे को डिजीज, दूसरे को बीमारी ना, दूसरे पर्सन को ना दे, इसलिए उस पर्सन को आइसोल-, आइसोलेट कर दिया जाता है। एक क्वेश्चन और पूछता है, खूब क्वेश्चन पूछता है लेवल ऑफ प्रिवेंशन में। अगर क्वेश्चन पूछता है कि क्वारंटीन किस लेवल ऑफ प्रिवेंशन कितना होता है, लेवल मैं यहीं अच्छे से बता दे रहा हूँ, आप लोग लिख लीजिए, L E B E L, level of prevention. Question पूछा जा सकता है कि लेवल ऑफ प्रिवेंशन बताइए, लेवल ऑफ प्रिवेंशन लिख लीजिए। प्रिवेंशन के कुछ लेवल होते हैं, जैसे, अ, इसमें चार प्रिवेंशन, चार टाइप के होते हैं, तो लिख लीजिए four type level of prevention होते हैं, फोर टाइप होते हैं। कितने टाइप होते हैं? Four type. ये फर्स्ट टाइप कौन सा होता है? प्रीमोडियल टाइप होता है, P R I M O D I A L, primordial होता है। फिर उसके बाद प्रीमोडियल के बाद प्राइमरी होता है, प्राइमरी लिख लीजिए, प्राइमरी के बाद सेकेंडरी और टर्सरी लिख लीजिए।
ये आप प्राइमरी हो गया, तो फिर उसके बाद सेकेंडरी लिख लीजिए, फिर उसके बाद था फोर्थ नंबर टर्सरी। तो ये चार लेवल के वो लेवल ऑफ प्रिवेंशन होते हैं। क्वेश्चन पूछा जाता है जो क्वारंटीन होता है किस लेवल के प्रिवेंशन में ये आता है, तो ये प्राइमरी में आता है। आप लिख सकते हैं प्राइमरी जो लेवल का प्रिवेंशन होता है उसमें डिजीज पर्सन को डिजीज हुई नहीं रहती है, सस्पेक्ट में रहता है, प्राइमरी प्रिवेंशन में आता है। ये प्राइमरी प्रिवेंशन आप लिख लीजिए, primary P R E V E N T I O N. Quarantine primary में आता है, लेकिन आइसोलेशन जो आता है आइसोलेशन सेकेंडरी प्रिवेंशन में आता है, क्योंकि पर्सन को डिजीज हो गई होती है, तो वो आप आइसोलेशन को किस में लिखेंगे, सेकेंडरी प्रिवेंशन यहीं लिख लीजिए। डायरेक्ट क्वेश्चन ऐसे बन सकता है कि आइसोलेशन किस प्रिवेंशन में आता है, तो सेकेंडरी प्रिवेंशन में लिख लीजिए। आइसोलेशन कैसे लिखेंगे, secondary, S E C O N D A R Y, secondary prevention, P R E V E N T I O N, secondary prevention. तो ये सब मैं चारों ऑप्शन को एकदम क्लियर किया, लेकिन इस क्वेश्चन का तो जवाब बी ऑप्शन ही करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये देखिए, which one of the following is not the disorder of perception. Perception का कौन सा डिसऑर्डर नहीं है? हेलुसिनेशन तो परसेप्शन का ही डिसऑर्डर है, क्यों परसेप्शन में अलग हेलुसिनेशन, हेलुसिनेशन मतलब वो अलग परसीव कर लेता है। इल्यूजन, इल्यूजन में भी अलग परसीव कर लेता है। इल्यूजन में क्या होता है, इल्यूजन में सांप को जो रस्सी, मान लीजिए रात में आप जा रहे हैं और रस्सी, या दिन में ही है, दिन में रात में कहीं भी है, रस्सी पड़ी हुई है ज़मीन पे, उसको आप सांप समझ ले रहे हैं, तो वही तो इल्यूजन होता है। और डिल्यूजन क्या है, यही डिल्यूजन जो होती है परसेप्शन डिजीज नहीं है, ये फॉल्स फिक्स्ड बिलीफ इसमें होता है। तो ये delusion option number C correct हो जाएगा, इसको आप देख लीजिएगा, सी ऑप्शन करेक्ट है एकदम अच्छे से। नेक्स्ट क्वेश्चन ये देखिए, ये भी क्वेश्चन खूब पूछा जाता है, ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन एकदम चारों ऑप्शन इसमें भी मैं डिस्कस कर दे रहा हूँ, अभी आप एकदम समझ जाएंगे। देखिए, the process involve in the development of mature ovum is called. Mature ovum के डेवलपमेंट को क्या बोला जाता है भाई? ओवम, ओवम किस में होता है? ओवम तो फीमेल में ही होता है ना, तो फीमेल में स्पर्मेटोजेनेसिस मीन्स होता है स्पर्म का बनना, तो स्पर्म का बनना मेल में होता है, ये ऑप्शन कट गया। ओव्यूलेशन, ओव्यूलेशन का मीन्स होता है मैच्योर ग्रेफियन फॉलिकल से जब क्या होते हैं, जब ओवम का बनना होता है। ओवम क्या होता है? ओवम, ओवम जब बनता है तो फिर, लेकिन यहाँ मैच्योर ओवम कह रहे हैं, डेवलपमेंट की बात कर रहे हैं, तो ये भी नहीं हो जाएगा। फर्टिलाइजेशन, फर्टिलाइजेशन तो होगा ही नहीं। ओजेनेसिस इसमें हो जाएगा। ओजेनेसिस मीन्स क्या होता है? ओजेनेसिस का मतलब होता है फॉर्मेशन ऑफ ओवम। आप लिख सकते हैं F O R M A T I O N, formation of ovum, O V U M, ovum इसी को तो बोला जाता है। एक बार क्वेश्चन तो ये भी पूछ लिया था, जो ये ओवम होता है, ये, ये एक बार क्वेश्चन पूछा था कि ओजेनेसिस कितना दिन लगता है, ये फॉर्मेशन ऑफ ओवम को बनने में कितना समय लगता है, ड्यूरेशन पूछा था। तो ड्यूरेशन आप लिख सकते हैं, ड्यूरेशन आप जब मेंस्ट्रुअल साइकिल चलती है तो आप मेंस्ट्रुअल साइकिल, अब मान लीजिए किसी फीमेल्स का 28 दिन का मेंस्ट्रुअल साइकिल है, पीरियड्स है, तो उसका जो ओवम फॉर्मेशन चौदहवें दिन होता है, तो ये 12 से आप 14 दिन लिख सकते हैं, 12 से 14 डेज आप लिख सकते हैं ड्यूरेशन, ओजेनेसिस का जो ड्यूरेशन होता है 12 से 14 डेज। और एक क्वेश्चन और पूछता है कि ओवम का लाइफ स्पान कितना होता है। चलिए इसको भी यहीं पे आप देख लीजिए कि ओवम का life span, life span means क्या होता है, कितने समय तक वो जिंदा रहता है। एक बार ओवम जनरेट हो गया तो कितने दिन तक, लगभग दिन नहीं, वो 12 से 24 घंटे तक ही जिंदा रहता है भाई, 12 से 24 घंटे, हावर्स लिख लीजिए, 12 से 24। और यहीं पे स्पर्म की बात किया जाए, जैसे यहाँ देखिए स्पर्मेटोजेनेसिस में, स्पर्मेटोजेनेसिस क्या होता है, स्पर्मेटोजेनेसिस मीन्स होता है स्पर्म का फॉर्मेशन, वही तो स्पर्मेटोजेनेसिस कहलाता है। अब स्पर्मेटोजेनेसिस क्वेश्चन पूछता है कि स्पर्मेटोजेनेसिस का ड्यूरेशन कितना होता है, तो 60 से लेके 80 डेज होता है। कितना होता है, 60 से लेके 80 डेज, या फिर अगर एक ऑप्शन लगाना है तो 74 डेज होता है, 74 दिन में स्पर्मेटोजेनेसिस हो जाता है। और यही पूछ लेगा अगर कि स्पर्म का, स्पर्म का लाइफ स्पान पूछ लेता है तो सेवेंटी टू, सेवेंटी टू हावर्स होगा, घंटे होगा, अड़तालीस से बहत्तर घंटे तक ये स्पर्म जिंदा रहता है। लेकिन ये जिंदा कहाँ रहता है, फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक की बात हो रही है, ऐसे नहीं। फीमेल रिप्रोडक्टिव कपुलेशन के बाद जब इजेकुलेशन करता है कोई मेल्स फीमेल्स के वेजाइना में स्पर्म को डालता है तो वो फीमेल्स के रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट में वह कितने 48 से लेके बहत्तर घंटे तक ही उसकी लाइफ स्पान होती है। फिर वो क्या कर जाता है, अपने आप को ख़त्म हो जाता है, वो डेड कर जाती है। तो ये इसमें ऑप्शन नंबर तो ओजेनेसिस, ये फर्टिलाइजेशन का मतलब आप जान ही रहे हैं। फर्टिलाइजेशन होता है ओवम, ओवम और स्पर्म जब मिलते हैं तो ये फर्टिलाइजेशन साथ में करते हैं। फर्टिलाइजेशन कहाँ पे होती है, फीमेल्स के फैलोपियन ट्यूब में होती है। फैलोपियन ट्यूब में किस जगह होती है, एम्पुला एम्पुला जंक्शन पे होता है। ये सब जो मैं बोल रहा हूँ ना, सब क्वेश्चन पूछे गए हैं। एम्पुला जंक्शन पे होता है। और ओवुलेशन का मीन्स आप जान ही रहे हैं, मैच्योर ग्रेफियन फॉलिकल जब बनती है, जैसे 28 दिन का प्रेगनेंसी पीरियड होता है तो 14 दिन तक यही काम चलता है। ये ग्रेफियन फॉलिकल होती है, ग्रेफियन फॉलिकल फिर बनती है, फिर इसके अंदर ओवम रहता है, फिर एक एल एच हार्मोन होता है, ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन होता है, ये यहाँ पे आके वर्क करेगा, फिर ये रेप्चर होगी, फिर वो जाके ओवुलेशन होगा। तो ये सब चीज़ें तो मैं बताया भी हूँ, अच्छे से कराया हूँ कि ओवुलेशन कैसे होता है, क्या चीज़ें। तो इसमें ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट हो जाएगा, वो ऐसे तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है, ऊजेनेसिस। तो।